हेलो फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to pharmacy classes. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है explain the process of DNA replication with the help of a schematic diagram, यानी कि हमारे DNA REPLICATION को समझाते हुए हमें एक उसका डायग्राम भी बनाना है। सबसे पहले बात मेरी DNA REPLICATION की, तो बता देता हूँ जो डीएनए होता है वो हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है। ये जो जेनेटिक मटेरियल होता है ये अपनी अमाउंट को डबल करता है, और ये जो डबल करता है अपनी अमाउंट को वो कौन सा प्रोसेस होता है, उसी को बोला जाता है रेप्लिकेशन। तो ये तो मेरी बात होगी DNA REPLICATION क्या होती है, कैसे होता है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो हमारी जो रेप्लिकेशन होती है वो एक स्पेशल टाइप के उससे होती है, फॉर्मेशन ऑफ रेप्लिकेशन फॉर्क से। हाँ जी, यानी कि एक रेप्लिकेशन फॉर्क बनता है हमारा और फिर हमारी होती है रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन फॉर्क क्या होता है, ये हमारा एक वाई शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। हाँ जी, वाई शेप स्ट्रक्चर हमारा होता है। ये होता क्या है, बना के देख लेते हैं एक बार। तो कुछ इस प्रकार से हमारे वाई शेप स्ट्रक्चर है, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको। ये होता है हमारा रेप्लिकेशन फॉर्क। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे आपको पता ही है जो डीएनए है वो एंटी पोलर होता है, एंटी पैरेलल होती है इसकी पोलैरिटी, तो ये मैंने एंटी पैरेलल पोलैरिटी कर दी। ये मेरा DNA REPLICATION फॉर्क बन चुका है। अब होगा क्या, यहाँ पे हमारा जो मेन एंजाइम होता है जिसको बोला जाता है DNA dependent DNA polymerase. DNA polymerase का मतलब क्या हुआ, जो एंजाइम डीएनए को सिंथेसाइज कर रहा है वो डीएनए पॉलीमरेज हुआ। तो क्या होता है, हमारे जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो आते रहते हैं और हमारा जो डीएनए है वो हमारा बनता रहता है। अब कैसे होता है बता देता हूँ। ये जो डीएनए पॉलीमरेज होता है ये हमारे डीएनए के ऊपर थ्री प्राइम से फाइव प्राइम डायरेक्शन पे रन करता है। तो अब आप देख सकते हैं एक हमारी थ्री प्राइम तो खाली है लेकिन दूसरी वाली तो हमारी भरी हुई है। तो होता क्या है, जो हमारी थ्री प्राइम से फाइव प्राइम वाली खाली है, यानी कि थ्री प्राइम वाली खाली है, वहां पे तो हमारा जो डीएनए पॉलीमरेज है वो कंटिन्यूस स्ट्रैंड बना देता है। ये जो स्ट्रैंड बनती है ये फाइव प्राइम से थ्री प्राइम डायरेक्शन में बनती है, ये कंटिन्यूस बनती है, इसलिए इसको बोला जाता है लीडिंग स्ट्रैंड। हाँ जी, इसको बोला जाता है लीडिंग स्ट्रैंड। वहीं अगर मैं बात करूं इस साइड वाली स्ट्रैंड पे, तो ये तो आप देख सकते हैं थ्री प्राइम तो खाली है ही नहीं, इसलिए इसको बोला जाता है लैगिंग स्ट्रैंड। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर कंटिन्यूस नहीं डिसकंटिन्यूस सिंथेसाइज होती है। कैसे होती है देख लेते हैं। तो होगा क्या, सबसे पहले थ्री प्राइम एंड पे हमारा एक प्राइमर बनेगा और फिर हमारी क्या है रेप्लिकेशन इतनी होगी, फिर हमारा एक और प्राइमर बनेगा, फिर हमारी रेप्लिकेशन होगी, फिर प्राइमर बनेगा, फिर रेप्लिकेशन होगी। तो ये क्या है, डिसकंटिन्यूस होती है। ये जो प्राइमर्स होते हैं ये आरएनए प्राइमर्स होते हैं, तो ये हमारे आरएनए प्राइमेज के द्वारा बनते हैं। तो ये होते हैं हमारे क्या, ये हमारे होते हैं लैगिंग स्ट्रैंड के ऊपर। और ये जो फ्रैगमेंट्स होती हैं इनको बोला जाता है ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स, इनको ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स बोला जाता है। तो ये तो मेरी बात होगी किसकी, रेप्लिकेशन फोर्क की। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो हमारे एंजाइम होते हैं वो कौन-कौन से इन्वॉल्व होते हैं। एक तो हमारा डीएनए पॉलीमरेज आ गया, साथ ही साथ हमारा एक एंजाइम होता है हेलिकेज, जो हमारी डीएनए की अनवाइंडिंग होती है, जो रेप्लिकेशन फोर्क हमारा बनता है वो हेलिकेज एंजाइम की वजह से ही बनता है। साथ ही साथ में हमारा क्या डीएनए पॉलीमरेज होता है और होता है हमारा डीएनए लाइगेज। ये जो हम क्या होता है, लाइगेज का क्या काम होता है, जब हमारे बाद में जाके ये आरएनए प्राइमर हटते हैं और डीएनए बनता है इनकी जगह, तो हमारा जो लाइगेज होता है वो हमारे डीएनए से डीएनए को जोड़ने के लिए मदद करता है। तो ये तो मेरी बात होगी एंजाइम्स की भी साथ में।
क्वेश्चन है तो हो जाता है हमारा कंप्लीट। बात करता हूँ क्वेश्चन बी के बारे में। In which phase of cell cycle does replication occurs in eukaryotes, यानी जो यूकैरियोट्स होते हैं उनके अंदर कौन सी सेल साइकिल के फेज में हमारी रेप्लिकेशन होती है। तो बात करूँ अगर सेल साइकिल के फेज में, सेल साइकिल क्या होती है, हमारी जो सेल डिवीजन होती है उससे पहले हमारा जो सेल है जिन फेजेस से होकर गुजरता है उसको सेल साइकिल के फेजेस बोला जाता है। तो इसके अंदर बेसिकली हमारे दो फेजेस ही होते हैं, एक होता है हमारा इंटरफेज और एक होता है हमारा एम फेज। जो हमारा सेल होता है वो एक्चुअली में डिवाइड करता है एम फेज के अंदर, बाकी ये सारा टाइम अपना इंटरफेज में रहता है। जो इंटरफेज में होता है ये इसका ज़्यादा टाइम टार यहीं रहता है। तो बता देता हूँ जो इंटरफेज होता है वो तीन फेजेस से बना होता है, एक जी वन, एक एस और एक जी टू। तो बता देता हूँ हमारा जो एस फेज होता है जिसका नाम होता है सिंथेसाइज फेज, उसी के अंदर हमारा जो डीएनए है वो रेप्लिकेट करता है। क्वेश्चन का दूसरा भाग क्या रहा है, अगर जो हमारा डीएनए है जो रेप्लिकेट कर रहा है लेकिन वो सेल डिवाइड नहीं कर रहा है तो क्या होगा? तो अल्टीमेटली होगा क्या, जो हमारा क्रोमोसोम यानी कि जो हमारा डीएनए का कंटेंट है वो हमारे सेल के अंदर बढ़ता रहेगा, न्यूक्लियस के अंदर बढ़ता रहेगा, तो क्या होगा, अल्टीमेटली हमारा जो सेल है वो एक्सपेंड करेगा यानी कि एक्सपेंशन होगा और वो बर्स्ट हो जाएगा अगर ज़्यादा अमाउंट में उसका क्या है डीएनए का मात्रा बढ़ जाती है तो। तो ये हो जाती है हमारी क्या यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट। Thank you.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन के बटन को प्रेस करो, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Please subscribe this channel. Thank you for watching this video.